Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज की वीडियो इस ब्यूटीफुल से KNITTING PATTERN की है जो बनाना बहुत ही आसान है। आप इस डिज़ाइन का gents स्वेटर बना सकते हो, लेडीज़ कार्डिगन पे इसे बना सकते हो, गर्ल्स टॉप पे, बच्चों के प्रोजेक्ट पे आप इस डिज़ाइन को अप्लाई कर सकते हो। बहुत ही ईजी है, केवल टू रो का यानी दो सिलाई का ये डिज़ाइन है। दो सिलाई में ये प्यारा सा डिज़ाइन बनता है और बनने के बाद बहुत ही खूबसूरत दिखाई देता है। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए फ्रेंड्स हमने जो फंदे लेने हैं वो हमने थ्री के मल्टीपल पे लेने हैं, यानी कि तीन के गुणा पे तीन फंदे डालने हैं, फिर तीन, फिर तीन, फिर तीन, फिर तीन, ठीक है। इस तरह से फंदे लेने हैं और लास्ट में हमने दो फंदे किनारों के लिए, एक यहाँ और एक यहाँ के लिए दो फंदे एक्स्ट्रा हमने रखने हैं और बाकी जो सारे फंदे हमने बीच में तीन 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 के जोड़े पे रखने हैं, ठीक है। ये देखिए इसकी बैक साइड उल्टी तरफ से ये ऐसे दिखता है और ये इसका प्यारा सा राइट साइड है, सीधी तरफ से ऐसे दिखता है। तो चलो बनाते हैं इसे। तो ये देखो इस पे मैंने डाले हैं सत्रह फंदे, पंद्रह फंदे मैंने इस पे डिज़ाइन के लिए डाले हैं। तीन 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 करके मैंने पांच बार तीन तीन फंदे डाले हैं, तो पंद्रह फंदे डिज़ाइन के हैं और दो फंदे एक्स्ट्रा हैं किनारों के लिए, एक एक फंदा एक्स्ट्रा है तो दो एक्स्ट्रा हैं, तो टोटल इस तरह से ये सत्रह फंदे हैं। पहली सिलाई हम सीधी तरफ से लगाएंगे। बॉर्डर बनाने के बाद पहली सिलाई हमने सीधी तरफ से बनानी है, ठीक है। फर्स्ट रो राइट साइड, केवल दो सिलाई का ही ये डिज़ाइन है फ्रेंड्स। तो पहली सिलाई हमने सीधी तरफ से बनानी है। पहला फंदा सीधा उतारेंगे, इसके बाद सीधी तरफ से है पूरी सिलाई हमने सीधी सीधी बनानी है। पहली सिलाई को पूरा सीधा सीधा बनाएंगे, यानी कि हमारा जो डिज़ाइन डलेगा वो उल्टी तरफ से डलेगा। तो सीधी तरफ से हमने हर बार इसी तरह से बनाना है, सीधा सीधा, ठीक है। तो देखो आपने देखा आपने कितना आसान डिज़ाइन है, केवल सीधी उल्टी तरफ से डलेगा एक साइड और सीधी तरफ से पूरा सिंपल बनाना है सीधा। इस तरह के जो डिज़ाइन होते हैं जिनको हम एक साइड से प्लेन बनाते हैं वो बनाने में बहुत आसान होते हैं, बन के भी जल्दी जल्दी से तैयार होते हैं। तो देखिए पहली सिलाई कंप्लीट हो गई। अब दूसरी सिलाई उल्टी तरफ से बनाए बनाएंगे हम डिज़ाइन को। तो इस ये जो बैक साइड है सेकंड रो, इसे ध्यान से देखिएगा, ठीक है। तो ये देखिए पहला फंदा एज स्टिच है, इसे उल्टा उतारेंगे। अब देखिए तीन तीन फंदों का ये डिज़ाइन है, तो पहला फंदा छोड़ के दूसरे फंदे को छोड़ के तीसरे फंदे को, ये देखिए जो थर्ड स्टिच है तीसरा फंदा, इस पे सिलाई डालेंगे इस तरह से और इसे इस तरह से बुनेंगे उल्टा, ठीक है। और, और अब इस फंदे को इन दोनों फंदों के ऊपर से लाते हुए हमने यहाँ पे गिरा देना है ऐसे। ये देखिए ये जो दो फंदे हैं, अब इन दोनों फंदों को भी हम उल्टा बनाएंगे एक एक करके।
तो एक तरीका तो ये है और दूसरा तरीका देखिए, एक, दो, तीन। दूसरे तरीके से आप इसे इस तरह से भी बुन सकते हो। पहले इस फंदे को आगे ले आए इस तरह से यहाँ पे और फिर इसे बुना ऐसे। इस तरीके से भी आप इसे बना सकते हो। ठीक है? जो तरीका आपको सही लगेगा, सरल लगेगा, उसे आप अप्लाई कर सकते हो। देखिए, एक, दो, तीन। इस तीसरे फंदे को इस तरह से सिलाई डालेंगे और पहले इसे बुनेंगे, फिर इसे इन दोनों फंदों के ऊपर से लाते हुए यहाँ पे छोड़ देंगे। अब इन दोनों फंदों को एक एक करके उल्टा बनाना है, ऐसे। फिर से देखिए, पहले इसे उल्टा बनाया, फिर इन दो फंदों के ऊपर से लाते हुए यहाँ पे गिरा देंगे, फिर ये दो फंदे जो हैं इन्हें उल्टा बनाएँगे। और जो दूसरा तरीका है, इन दोनों फंदों के ऊपर से लाते हुए तीसरे फंदे को यहाँ पे उल्टा बुनेंगे, ऐसे। फिर इन दो फंदों को बुनेंगे, एक एक करके उल्टा, ऐस चीज़ को उल्टा बुनेंगे। तो यहाँ पे जो ये दूसरी सिलाई मैंने आपको बताई है और इस डिज़ाइन को बनाने के दो तरीके बताए हैं, आपको जो तरीका सही लगे उसे आप बना, डिज़ाइन हमारा आगे से एक जैसा ही बनेगा, आप किसी भी तरीके से बनाओ डिज़ाइन एक जैसे ही दिखाई देगा। तो देखिए दो सिलाइयाँ यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी हैं। इन्हीं दो सिलाइयों को फ्रेंड्स बार बार रिपीट करना है। एक बार मैं फिर से आपको बना के बताती हूँ। पहली सिलाई तो सीधी तरफ से सीधा सीधा बनाना है। एक बात का आपने ध्यान रखना है, जब भी आप इस डिज़ाइन को बनाओगे तो आपने सिलाइयाँ थोड़ी मोटी लेनी है, क्योंकि ये डिज़ाइन थोड़ा सिंक होता है बनने के बाद, थोड़ा टाइट बनाए बनता है ये। तो इसके लिए आपको एक नंबर, अगर आप दस नंबर से स्वेटर बुनना चाहते हो तो आपने नौ नंबर से वो स्वेटर बनाना है इस डिज़ाइन का। बहुत टाइट ये डिज़ाइन बनता है, इस वजह से थोड़ा मोटी सिलाई हमें लेनी होगी डिज़ाइन को बनाने के लिए, ठीक है। देखिए अब उल्टी तरफ से पहला फंदा उल्टा उतारेंगे। अब देखिए एक दो तीन, तीसरे फंदे को आगे लाएंगे, इन दो फंदों के ऊपर से इस तरह से करते हुए आगे लाएंगे, फिर इसे बुनेंगे ऐसा, फिर इन दोनों फंदों को बुनेंगे ऐसा। फिर से देखिए एक दो तीन, इस तीसरे फंदे को लेंगे और इसे इन दोनों फंदों के ऊपर से लाते हुए यहाँ पे गिराएंगे, यहाँ पे लाएंगे आगे, फिर इसे इस तरह से बुनेंगे उल्टा, फिर ये दो फंदे दोनों को उल्टा, ठीक है। अब देखिए एक दो और तीन, इस तरह से इस फंदे को लाएंगे आगे, पहले इसे बुनेंगे, फिर इन दो फंदों को बुनेंगे, फिर से देखिए, एक, दो, तीन, तीसरे नंबर के फंदे को आगे लाएँगे, ऐसे पहले इसे बुनेंगे, फिर इन दो फंदों को बुनेंगे उल्टा। ठीक है, फिर से देखिए, एक, दो, तीन, तीसरे फंदे को इस तरह से आगे लाएँगे, पहले इसे बुनेंगे। मुझे ये वाला तरीका ही ज़्यादा सरल लगा तो मैं इसी को ही बुन रही हूँ। आप दूसरे तरीके से भी बुन सकते हो जो मैंने पहले बताया है। लास्ट का फंदा इसे भी उल्टा ही बनाएँगे। तो देखिए ये डिज़ाइन यहाँ पे दो सिलाई का मैंने फिर से यहाँ पे रिपीट करा है, है ना। ये देखिए सीधी तरफ से देखिए, क्योंकि मैंने ये बारीक सिलाई पे बुना है तो ये बहुत टाइट आया है। इसी बात का ध्यान रखना है कि सिलाई हमने थोड़ा मोटी लेनी है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए एक नंबर आपने ज़्यादा मोटी सिलाई से इस डिज़ाइन को बनाना है, तभी ये डिज़ाइन अच्छे से बनेगा और अच्छे से खिल के ये डिज़ाइन आएगा। देखिए इस पर मैंने लूज़ मोटी सिलाई लगाई है तो मोटी सिलाई पे ये डिज़ाइन दिखता है, बारीक सिलाई पे थोड़ा टाइट आता है, फंदे भी कम हो जाते हैं। तो आपने इस बात का ध्यान रखना है। तो बनाइए इसे और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको डिज़ाइन कैसा लगा। पसंद आया हो तो please like, share and subscribe my channel. Thank you for watching friends. मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।